Hello friends, welcome you all on your own YouTube channel Learnup Environment. दोस्तों आज हम UGC NET Nov 2021 में पूछे गए क्वेश्चन एक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। देखते हैं question. According to US Department of Agriculture system of classification, the size of silt particle in soil range between, हमें चार ऑप्शन दिए हैं। बहुत ही फैक्चुअल क्वेश्चन है दोस्तों। अगर आपने सॉइल classification पढ़े हैं डिफरेंट इंस्टीट्यूट द्वारा तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर देने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपने नहीं पढ़े तो वीडियो को पूरा देखें। तो जो बेसिकली हमारे जो वाइडली यूज सॉइल classification है, यानी कि soil particle classification as per size, वो हमारे जो यूज होते हैं वो तीन हमारे जो इंस्टीट्यूट हैं, International Union of Soil Science, जिसका नाम पहले था International Society of Soil Science. तो आप कंफ्यूज मत होइएगा अगर आपको क्वेश्चन में दे दिया गया होगा International Society of Soil Science, तो इसमें आप कंफ्यूजन में मत रहिएगा। तो इसके हिसाब से International Union of Soil Science के हिसाब से जो हमारा पार्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन है, पहले तो हमारा है ग्रेवल। ग्रेवल ग्रेवल हमारा कब होता है? जब हमारा size greater than two mm होता है। उसके बाद सैंड, सैंड को हम सब डिवाइड करते हैं coarse and fine. Coarse sand हमारी होती है, इसका साइज होता है जीरो पॉइंट टू से two M M. Fine, fine का होता है जीरो पॉइंट जीरो टू से point two M M. Then हमारा silt, silt का हमारा जीरो पॉइंट जीरो टू से हमारा zero point zero two M M. Then clay, clay का हमारा less than zero point zero two M M. तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इस टेबल को ध्यान से पढ़ें। ये International Union of Soil Science के हिसाब से है, और जो हमें क्वेश्चन में पूछा गया है उसमें पूछा गया United State Department of Agriculture के हिसाब से। तो जो हमारा United State depart State Department of Agriculture के हिसाब से हमारा Soil Particle टाइप डिस्ट्रीब्यूशन है वो इस प्रकार है। देखते हैं ग्रेवल, ग्रेवल हमारा ग्रेटर देन टू है, वही हमारा International Union of Soil Science में ग्रेटर देन टू था ग्रेवल, ये सेम हो गया। और उसी प्रकार सैंड, सैंड हमारा क्या है, सब डिवाइडेड हो चुका है इसमें, very coarse, coarse, medium, fine, very fine. तो जो वेरी कोर्स है वन से टू एम एम की रेंज है। Then coarse point five zero से वन की एम एम की रेंज है। मीडियम पॉइंट टू फाइव से point five zero M M की रेंज है। Then fine point one zero से zero point two five, then very very fine zero point zero five से पॉइंट वन जीरो एम एम, ये रेंज है। silt, जब हमारा particle size zero point zero two M M से zero point zero five M M होगा तो हमारा वो silt कंसीडर किया जाएगा। Then clay, clay के लिए हमारा less than zero point zero two M M हमारा साइज होना चाहिए पार्टिकल का। तो देखिए क्ले और ग्रेवल दोनों ही केस में IUSS और USDA में पार्टिकल साइज सेम है। तो आपको ये इजीली याद होना चाहिए कि क्ले और ग्रेवल में सेम है। बाकी आपको याद ध्यान देना पड़ेगा सैंड और silt में।
देन हमारा ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, जो हमारा इंडियन स्टैंडर्ड है उसके हिसाब से भी क्लासिफिकेशन दिया गया है, इंस्टीट्यूट ने भी क्लासिफिकेशन दिया है। तो जो हमारा है पहला है बोल्डर। बोल्डर हमारा greater than three hundred M M. Boulder आपको पता ही होंगे बड़े होते हैं साइज में, तो आप इसलिए याद रखते हैं थ्री हंड्रेड एम एम से बड़े होंगे। देन होगा कॉबल एट्टी से थ्री हंड्रेड एम एम। देन हमारा ग्रेवल, ग्रेवल को हमारे दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक कोर्स एंड फाइन। कोर्स हमारा ट्वेंटी से एट्टी की रेंज में होता है, फाइन हमारा फोर पॉइंट सेवन फाइव से लेके ट्वेंटी की रेंज में होता है, एम एम की रेंज, एम एम की रेंज में होता है। देन सैंड, सैंड को हमें तीन पार्ट में डिवाइड किया है, coarse, medium and fine. Coarse हमारा जो है टू पॉइंट जीरो से four point seven five M M size के पार्टिकल जो होते हैं वो इस हमारी रेंज में आते हैं, कोर्स में कोर्स बोलते हैं। Then medium zero point four two five से two, then fine zero point zero seven five से point four two five, then silt zero point zero two से zero point zero seven five, then clay less than zero point zero two M M से अगर पार्टिकल साइज लेस होगा तो उसे क्ले करेंगे। देखिए तीनों केस में क्ले का सेम है, तो आपसे वो क्वेश्चन में कभी भी क्ले नहीं पूछेगा क्योंकि उसमें कन्फ्यूजन के लिए बहुत ही कम चांसेस हैं, क्योंकि हर कोई याद कर लेगा। तो आपसे जब भी पूछेंगे वो या तो ग्रेवल का भी रेयर ही आपसे पूछेगा, या आप वो पूछेगा तो आपको सैंड ही का, सैंड या सिल्ट का पूछता है। सिल्ट का आपका तीनों का अगर ऑप्शन में तीनों हमारे क्लासिफिकेशन के जो हमारे सिल्ट के रेंज है वो अगर आपको ऑप्शन में दे दिया और आपको एक पर्टिकुलर पूछा, आपको बी आई से पूछ लिया, तो आपको पर्टिकुलर इस सिल्ट का याद होना चाहिए। तो आपको ये तीनों टेबल याद करनी है, बहुत ही ईजी है, आप इन्हें बार बार लिख के याद करते रहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। तो अब तो आपने ये पूरा पढ़ लिया, तो आप इस क्वेश्चन का आप इजीली आंसर दे सकते हैं। तो अब आप बता सकते हैं इसका आंसर, इसका आंसर हमारा है सी। यहाँ पे ऑप्शन दोस्तों गलत लिखा है, यहाँ पे सी है, सी इसका करेक्ट आंसर है। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए लाइक करना ना भूलें।